हलो दोस्तों आप सभी का विलकम करते हैं आपके अपने चैनल ओनलाइन अर्निंग में दोस्तों एने पियार में जून की भी क्लोजिंग हो चुकी है और आपका पैशा रिसीब वालिट में सो भी करने लगा है दोस्तों बहुत से लोगों को बहुत सारी कन्फियूजन है बहुत ही सवाल उनके है दोस्तों बहुत से लोग कह रहे हैं कि इतनी कम इंकम आई है तो मैं आपको बता दूँ कि जून महीने मई जून जुलाई तीनों महीने का आपका पंदरह दिन की इंकम मिलेगी और वो भी 40 जितनी आपकी 15 दिन की इंकम होगी उसका 40% मिलेगा और ये जो आप अगस्त में काम कर रहे हैं ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि पूरा मिलेगा आपको क्योंकि इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है ये मैं अपनी तरफ से आपको बता रहा हूँ क्योंकि कमपनी की तरफ से ये अपडेट नहीं है कि आपकी जून की अगस्त की भी पेमेंट काटी जाएगी लेकिन मुझे जहां तक उमीद है कि अगस्त का भी पेमेंट आपका कटेगा और अगर आप चाहते हैं और करना भी तो करिए वरना आप इंतिजार कर सकते हैं तो करिए न्यू अप्लिकेशन के आने का NAPR का जम ने अप्लिकेशन आ जाएगा तब आप काम करेंगे तो आपका एक रुपए भी नहीं कटेगा ये कमपनी की तरफ से वादा किया गया है और दोस्तों अभी जो भी आप काम कर रहे हैं उसका अगर आप हिसाब लगाएं तो आपको डेली के 11 रुपए से 12 11 से 13 रुपए की ही इंकम हो रही है तो दोस्तों अभी आप अगर वर्ग करना चाते हैं तो करिए वरना अप्लिकेशन आने का इंतिजार करिए अप्लिकेशन आजाता है तो आप वर्ग करिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर आप वेबसाइट पर जब जाएंगे कम्प्लिक टास्ट पर क्लिक करेंगे तो यह डारेक्ट आपको वेबसाइट पर लेके चला जाएगा और यह हमारी आइडी ओपन हो चुकी है और यहाँ से अभी टोटल इंकम में से पैसा जून का कटा नहीं है यहाँ पर भी अभी शो कर रहा है तो यहाँ पर आप ऊपर थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको रिसीव वालेट का आप्शन मिलेगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अपरेल और माई का मेरा यह है और जून का 308 रुपए मिले है मुझे मेरा 1622 रुपए हुआ था तो 1622 रुपए का मुझे 15 दिन की ही इंकम मिली तो 811 रुपए हुआ और 811 रुपए का 40% मुझे यहाँ पर मिला हुआ है तो आपका प्रोड़क्ट कब आएगा जब यह आपकी रिसीव वालेट में जितनी इंकम है सब जोडने के बाद अगर आपकी प्रोड़क्ट इतना पैसा हो जाता है तो आपका प्रोड़क्ट आएगा और प्रोड़क्ट से प्रोड़क्ट इतना पैसा होने के बाद बाद 100 रुपय प्लस 100 रुपय से जाता आपका हो जाता है तो आपका विट्डॉल भी चला जाएगा तो मेरा इस बार भी नहीं बन पाया है तो अगली बार उम्मीद है कि मेरा बन जाएगा अगली बार मेरा पेमेंट आ जाएगा और पेमेंट आने की भी उम्मीद है और प्रोडक्ट भी आने की उम्मीद है तो इस तरीके से ही जून की इंकम आपकी 15 दिन की मिली है और उसका भी 40% मिला हुआ है तो आप सभी जानते ही है कि किस तरीके से company को घाटा हुआ है और उसी वजह से ये सब पैसा काटा गया है तो नए application जब आ जाएगा तो उसमें सही से work होगा और वहाँ पे किसी को fake work करने का कोई chance नहीं मिलेगा तो कोई fake work नहीं कर पाएगा तो income भी बनेगी और अगर आपके पास time है और आप कर सकते हैं तो अभी इस application पर work करिए और अगर आपके पास time नहीं है नहीं कर पाएगे आप तो new application आने का इंतिजार करिए बस एक काम आप करते रहिएगा कि अपनी ID login करते रहिएगा वेबसाइट पर जैसे यहां पर मैंने login किया है यहां वेबसाइट पर आप एक पर तबाँ ID login कर लिजाएगा ताकि आपकी ID block नहीं ब्लोक हो जाएगी तो फिर दिक्कत होगी आपको पैसा देके अपनी ID activate करानी पड़ीगी तो क्या जरुवत है एक बार ID अपनी login कर लेंगे तो आपकी ID block नहीं होगी तो दोस्तों इने PR से अभी उमीद है अभी नाउमीद होनी की जरुवत नहीं है क्योंकि company भी loss में गई है company का system सही से नहीं अभी तक बैठ पाया है company का system सही से बैठ जाने के बाद अगर वो पैसा नहीं देती है तो फिर सोचा जाएगा लेकिन अभी company पे भरोसा करने लाइक है company अभी उमीद है चलने की सही से रन करने की application आने के बाद क्योंकि अभी भी company के website पे add आ रहे हैं income हो रही है लेकिन उस तरीके से income नहीं हो रही है कि जिस तरीके से आपको self के 55 रुपए जिस हिसाब से आपको बताया गया है कि पैसा बाटा जाएगा उस हिसाब से income नहीं हो पा रहे है कि आपको पैसा बाटा जा सके तो इसलिए ही company loss में ना जाए इसलिए जितना पैसा आ रहा है उसमें ही अपना calculation करके वो company पैसा बाट रही है तो अगर आप इस पैसे पे काम करने के लिए राजी हैं तो करिए परना आप new application आने का इंतिजार करिए फिलहाल में अभी हमारा भरोसा बना हुआ है यह नहीं PR पे और यह उमीद है कि भरोसा नहीं तूटेगा और तो दोस्तों आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा और कोई question होगा तो आप comment box में बताईएगा आपके सवालों का जवाब जरूर मिलेगा तो दोस्तों मैंने आपको बता ही दिया है कि आपका यहाँ पे receive wallet में जो पैसा होता है उसी का ही आपका product इतना पैसा अगर हो जाता है और जितना पैसा होता है उसका 15% काटने के बाद TDS और admin charge 15% होता है वो काटने के बाद आपका product इतना पैसा हो जाता है तो आपका product आएगा और वो काटने के बाद 15% आपका product इतना पैसा प्लस 100 रुपीज के पार होता है तो आपका विडियो भी आएगा तो मुझे उम्मीद है कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों चैनल पे पहली बार आए है तो सबस्क्राइब करके बेल आइकन दबा दीजे वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करिएगा तैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए